So guys Samsung Galaxy J2 2016 और Samsung Galaxy J2 Pro को June 2018 का latest update मिल चुका है यह 2018 का 3rd update है इंडो डिवाइस के लिए यहाँ पे आपको 3 खास changes नजर आती है करिवन 264 MB के updates में अब वो खास changes जो आपको नजर आएगी इस वीडियो में देखने को मिलेगा So let's dig on and check out what's the problem being in these updates So guys let's start without resting any punch of time दोस्तो सबस्क्राइब कीजिए J3 Goodwin YouTube चैनल को और साथ में इस bell icon को दबाएं ताकि आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले सबसे पहले बात करेंगे इसके updates के बारे में यहाँ पे जो आपको खास तोर पे update मिला है security page की जैसा कि Samsung लगातार यही काम करता है update के नाम पे तो यहाँ पे आपको latest security page मिल जाता है software का करीबन 1 June 2018 का यह security page है जो कि यह सबसे बड़ा update है इस device में जो कि हर बार आता है कोई खास बात नहीं हुई एकदम नहीं हुई अब जो second update है इस device में आपके file manager में दिखाए देगी या smart manager नाम के application में भी आप देख सकते हैं जैसे कि आप smart manager को switch करता है storage usage से तो यहाँ पे कुछ खास तेंजिस नजर आएगी तो कि आपको थोड़ा बहुत पसंद आएगा first one move to memory card हाँ यह option जो डिनेवल कर दिया गया है आपके लिए आप सायद घोस भी होगे लेकिन यहाँ पे किसी भी application को supported नहीं बताया गया second thing से यहाँ पे delete duplicate image जो कि आपको features काफी खास लगता है देखने में लेकिन यहाँ पे आपको मैं बता दूँ यह अच्छे तरीके से वर्क नहीं करता है यह आपके name basic पे यह search करता है duplicate image को तो यह features काफी खास नहीं है यहाँ पे जैसे कि आपको first number में ही दिख रहागा difference यह picture same नहीं है लेकिन फिर भी इसे delete करने को कर रहा है duplicate बता करके यह नाम से डिटेक रहता है या आम बात है किसी भी software के लिए सही डंक से work नहीं करेगा खर जो भी है duplicate image डिट करने के लिए काफी अच्छा है और third thing यहाँ पे zip apps आपको already मिला हुआ था लेकिन यह सामने कर दिया गया delete saved app files यह भी आपको already मिला हुआ था लेकिन यह भी सामने कर दिया गया तो इस परकार के आपको update ने जर आते है smart manager में यह आप setting के तोर पे भी देख सकते है अपने arm setting पे जा करके वहाँ पे आपको smart manager नाम के settings में जाना है और यहाँ आपको optimize का button दिखाए देगा निली करड़ का इस पर tap करना है तो आपको वही screen वापस से cool करके आ जाएगा जो वहाँ पे मिलेगा same things लेकिन यह आपको screen optimizing के बाद ही दिखेगा तो इस परकार से यह आपको नजर आएगा अब सबसे last update पे चलते हैं कि एक update ही नहीं बहुत ही बड़ा bug है जो कि last update में नहीं था लेकिन यहाँ पर कुछ लोग कहते हैं कि यह बग अप्रील के security patch में आया था लेकिन मेरे हिसाब से यह जून के security patch में आया है क्योंकि अप्रील का security patch की वीडियो अभी भी अविलेबल है के बावजूद यहाँ पर कोई भी network so up नहीं होता है बस इतनी सी bug ही यहाँ पर जो कि कुछ लोग कहते हैं अप्रील के security patch में मिला था लेकिन यहाँ पर बिल्कुल confirm हो और confidence के साथ कर रहा हूं कि यह bug अप्रील में नहीं नज़राया था हो सकता है कुछ डिवाइस में आ गया होगा similar mistake होंगे लेकिन सारे डिवाइस में यह bug नहीं था मैं खुद ही उसका गवा हूँ और मैंने railway network पे यह wifi यूज किया था और कफी सारे मैंने mobile hotspot भी share किया था लेकिन ततकाल क्या करें उसका solution आपको next day वीडियो में मिलेगी सो गाइस थेंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो या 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 नौगट नौगट के लिए आप जोड यहां पे आए होंगे तो आप confirm हो जाईए कि इस device के लिए नौगट का अपडेट नहीं रखा आप नए डिवाइस ले लो इसमें कुछ खासियत है ही नहीं और Samsung जो आपने नए डिवाइस को ज़्यादा प्रिफर करता है अपडेट देने में पुरान डिवाइस के वनिस्पत तो थाइस वर वाइस को आप था नए इस वाइस अलने सब्सक्राब एंग टार पर लाइस नौटिवाइस है भाई